हेलो फ्रेंड्स ACL क्या है ACL हमारे गुटने के अंदर एक लिगामेंट रहता है जो हमारा थाइबोन फीमर और लेग बोन किबिया को अटाच करता है हमारे घुटने को stability प्रवाइड करने काम ACL करता है जब एक normal individual में ACL intact रहता है तो वो daily activities like running, jumping, sports activities कर सकता है बट अगर कोई sports injury या फिर road traffic accident में ligament injured या tear हो जाता है तब हमें सबसे पहले injury के दरम्यान एक pop जैसा sound फील होता है उसी के साथ बहुत ज्यादा दर्थ होना घुटने के अंदर swelling होना जैसे symptoms feel होता है तो as a initial part of treatment आप price regimen follow कर सकता है जिसमें P for protect मतलब घुटने को further injury से protect करिये R for rest जब तक उठना आपका ठीक नहीं हो जाए तब तक उसे rest नीचे I for ice ice replication कर सकता है C for compression dressing दे सकता है E for illusion पहले थोड़ा illuit रख सकता है अगर इससे आपके symptoms या दर्थ कम ना हो तो के doctor का आप consult कर सकता है जो आपके history कुछ clinical examination test और कुछ lab test जैसे x-ray MRI करके आपका गुटने का diagnosis करते है अगर उसमें आपका high grade partial tear या फिर full tear या फिर complete tear आया तो उसमें कुछ समय के बाद आपी का एक tendon निकालके हम लोग ACL को वापस recastra क्या वापस बनाता है तो उसमें most commonly used हम लोग tendon ही करते है तो hamstring लेकिन कभी-कभी हम लोग bone particular bone tendon या फिर peronus longest tendon या फिर quadricep tendon भी use कर सकते हैं अगर आप हमारे technique के बार में और जानना चाहते हो तो प्लीज हमारे चानल को like करिए subscribe करिए और share करिए thank you